नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में preposition से रिलेटेड Practice Set लिया है। इस Practice Set में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी उसका आपको पासवर्ड मिल जाएगा। और पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो क्वेश्चन है, she persisted blank disregarding my advice. तो इसमें आपको preposition भरना है, तो आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, ही परसिस्टेड इन। क्योंकि इन क्यों आएगा, ये परसिस्ट के बाद जो है फिक्स preposition जो है इन आता है, ये आप याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा वह मेरी जो सलाह की अवहेलना करती रही। इसका मतलब हो जाएगा कि मतलब अवहेलना मतलब किसी की बात पर ध्यान ना देना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। परसिस्ट के बाद हमेशा इन आता है, फिक्स preposition है, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number two, I congratulated him on his recovery blank illness. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है, जब रिकवर रिकवर के बाद हमेशा फ्रॉम आता है, या रिकवरी हो या फिर रिकवर हो, तो उसके बाद इलनेस आगे कोई बीमारी है तो आगे हमेशा फ्रॉम आता है। ये फिक्स preposition आप इसको याद रखें। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। मतलब इसका जो हो जाएगा, मैंने उन्हें बीमारी से ठीक होने के लिए बधाई दी, इसका मतलब हो जाएगा। तो रिकवर फ्रॉम होता है रिकवरी फ्रॉम, जब आगे कोई इलनेस दिया हो। अगला जो क्वेश्चन है question number third, we reached blank Delhi at exactly six o'clock. तो रीच्ड के बाद कोई preposition नहीं आता है, तो इसका जो है नो preposition हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा हम ठीक छः बजे दिल्ली पहुँचे, इसका मतलब हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number four, we may disagree blank him but should not exclude him from our meeting. तो डिसएग्री के बाद कौन कौन सा preposition आता है, तो डिसएग्री के बाद दो preposition आते हैं। जब आगे कोई पर्सन हो, जैसे इसमें हिम दिया है तो आगे कोई पर्सन है तो यहाँ पे हमेशा आता है विद। और जब आगे कोई सम मैटर हो, जब आगे कोई मैटर हो तो आपको हमेशा याद रखना है, तब उसके बाद क्या आएगा, तब उसके बाद आएगा ऑन। तो दो preposition आप याद रखें डिसएग्री के बाद।
डिसएग्री के बाद दो preposition आती हैं तो आप दोनों याद रखें। डिसएग्री के बाद ऑन कब आएगा, जब आगे कोई सम मैटर हो, कुछ भी मैटर हो सकता है। और डिसएग्री के बाद जब कोई पर्सन है जैसे हिम है इसमें तो विद आएगा, तो आप ये याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा हम उससे असहमत हो सकते हैं लेकिन उन्हें हमारी बैठक से बाहर नहीं करना चाहिए। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो डिसएग्री का विद आता है जब आगे कोई पर्सन हो, और डिसएग्री के बाद ऑन कब आता है, जब आगे कोई सम मैटर हो। तो आप इसको याद रखें। अपना स्कोर जरूर बताया करें आप लोग, थर्टी में से आप लोगों ने कितना स्कोर किया है तो कमेंट बॉक्स में स्कोर जरूर बताएं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो फाइव है, which is the shortest way blank the railway station. तो इसका मतलब हो जाएगा रेलवे स्टेशन का जो सबसे छोटा रास्ता है वो कौन सा है, तो इसका हो जाएगा way to way to railway station. तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, रेलवे स्टेशन का सबसे छोटा रास्ता कौन सा है। अगला जो क्वेश्चन है question number six, the old lady died blank malaria. जब डाइड के बाद आगे कोई बीमारी से मर जाए तो हमेशा ऑफ आता है, आप ये याद रखें। इसके बाद फ्रॉम नहीं आता है, तो आप ये याद रखें। डाइड के बाद डाई के बाद आगे जब कोई बीमारी से मर जाता है तो हमेशा ऑफ आता है। अगर अगर कोई डाई के बाद कार एक्सीडेंट या किसी एक्सीडेंट में मर जाता है तो डाई के बाद इन आता है। अगर कोई अपने देश के लिए मर जाता है तो यहाँ पे हमेशा फॉर आता है। तो ये फिर पोजीशन आप याद रखें। जब बीमारी से मर जाए तो ऑफ आएगा, अगर डाई के बाद इन आता है preposition तो किसी एक्सीडेंट में मर जाए कोई आदमी, या फिर डाई के बाद ऑफ फोर आएगा तो किसी देश के लिए, अपने देश के लिए मर जाना। तो इसका जो है जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑफ। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, only graduates are eligible blank such a coveted post. तो इसमें फॉर आता है, एलिजिबल फॉर होता है हमेशा, तो इसको आप याद रखें। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा, only graduates are eligible for such a coveted post, मतलब केवल स्नातक ऐसे प्रतिष्ठित पद के लिए पात्र हैं, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, the children are fond blank swimming in the pond. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है जो फॉन्ड होता है, फॉन्ड के बाद हमेशा ऑफ आता है। तो फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है कि शौकीन, फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए शौकीन। तो इसमें दिया है the children are fond of swimming in the pond, मतलब कि जो बच्चे हैं जो बच्चे हैं वो तालाब में तैरने के शौकीन हैं, इसका मतलब हो जाएगा शौकीन होता है फॉन्ड ऑफ का मतलब। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, I don't agree blank your proposal. तो जब अग्री के बाद कोई प्रपोजल की बात की जाए तो आपको हमेशा याद रखना है जब प्रपोजल की बात की जाए तो हमेशा टू आता है। अगर किसी पर्सन की बात की जाए तो विद आता है। अगर कोई आगे कोई पर्सन हो तो हमेशा विद आता है अग्री के बाद। अगर आगे कोई मैटर हो तो ऑन आता है। तो ये सब आप याद रखें।
आगे कोई मैटर मैटर पे अग्री होना होता है तो हमेशा ऑन आता है। अगर अग्री के बाद विद आता है तो आगे कोई पर्सन होगा। जब प्रपोजल की बात की जा रही है तो टू होगा। तो तीनों प्रपोजिशन आप याद रखें, जो अग्री के बाद तीन प्रपोजिशन आती हैं तो तीनों प्रपोजिशन आप याद रखें। जब विद आएगा तो पर्सन होगा आगे, जब ऑन आएगा तो मैटर होगा आगे, जब प्रपोजल की बात की जाए तो टू होगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इसका मतलब हो जाएगा जो क्वेश्चन नंबर नाइन का, ये हो जाएगा मैं आपके प्रस्ताव से अस, मतलब सहमत नहीं हूँ, इसका मतलब हो जाएगा। आप इसको याद रखें, मैं आपके प्रस्ताव से सहमत नहीं हूँ, इसका मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, there is a bridge blank the river. तो जो ब्रिज है वो नदी के नदी के पार एक पुल है, नदी के पार एक पुल है, मतलब एक पार से जब दूसरे पार की बात की जाए तो हमेशा आपको अक्रॉस लगाना है। तो आपको ये याद रखना है, अक्रॉस आपको लगाना है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अक्रॉस the river, मतलब there is a bridge across the river, मतलब जो नदी के पार एक पुल है, मतलब एक पार से दूसरी तरफ, जैसे नदी के नदी के पार मतलब नदी के दूसरे छोक पे एक पुल है, एक पार से दूसरे पार की ओर हमेशा जो है अक्रॉस आप लगाएंगे, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, he was confined blank bed for full one week. तो इसमें जो प्रपोजिशन आएगा ये क्या आएगा, तो इसके बाद हमेशा आप याद रखना है कन्फाइंड टू होता है हमेशा। तो कन्फाइंड जब टू होता है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वह पूरे एक सप्ताह के लिए बिस्तर पर ही सीमित था, इसका मतलब हो जाएगा कन्फाइंड टू होता है, फिक्स प्रपोजिशन है, आप इसको याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, a naval officer died blank a car accident. तो मैंने आपको क्या बताया अभी, जब डाई किसी कार एक्सीडेंट में हो जाए तो क्या आता है प्रपोजिशन, तो हमेशा इन आता है। जब कोई देश के लिए मर जाता है तो फॉर आता है, जब कोई बीमारी से मर जाता है तो ऑफ आता है। तो आप ये प्रपोजिशन याद रखें। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब डाई के बाद किसी एक्सीडेंट में कोई मर जाता है तो इन आता है, अगर किसी देश अपने देश के लिए मर जाता है तो फॉर आएगा, किसी बीमारी से मर जाए तो ऑफ आएगा। तो तीनों प्रपोजिशन आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, hard work is the key blank success. तो की के बाद जो आएगा ये टू आएगा, तो आप इसको याद रखें। Hard work is the key to success, मतलब कड़ी मेहनत ही सफलता की कुंजी है। तो इसका मतलब हो जाएगा की टू सक्सेस, ये फिक्स प्रपोजिशन है, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, I gave him congratulated blank his success. तो कॉन्ग्रेचुलेटेड के बाद हमेशा ऑन आता है, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो मैंने उनकी सफलता पर उन्हें बधाई दी, इसका मतलब हो जाएगा कॉन्ग्रेचुलेटेड ऑन होता है, ये भी फिक्स प्रपोजिशन है, आप इसको याद रखें।
अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, I am ignorant blank facts. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इग्नोरेंट के बाद हमेशा ऑफ प्रपोजिशन आता है, ये जो है फिक्स प्रपोजिशन है, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इग्नोरेंट ऑफ होता है हमेशा, ये जो है एक फिक्स प्रपोजिशन है, इसको आप याद रखिएगा। इसका जो मतलब हो जाएगा मैं इस तथ्य या फिर इस फैक्ट से अनजान हूँ, इसका मतलब हो जाएगा। तो इग्नोरेंट के बाद हमेशा ऑफ आता है, तो इस प्रपोजिशन को आप याद रखिएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number sixteen, he acted according blank my instruction. तो अकॉर्डिंग के बाद जो है हमेशा टू होता है, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा वह मेरे निर्देशानुसार काम करता था, इसका मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अकॉर्डिंग के बाद जो है टू आता है, ये फिक्स प्रपोजिशन है, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number seventeen, he was incited blank going to Kullu Manali. तो इंसाइटेड के बाद जो है ऑन हो जाएगा, तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। ऑन इंसाइटेड, ऑन का मतलब हो जाता है कि वह कुल्लू मनाली जाने के लिए प्रेरित हुआ, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। He was incited on going to Kullu Manali, तो मतलब वह कुल्लू मनाली जाने के लिए प्रेरित हुआ, तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, it was hard to get access blank the principal. तो इसमें जो हो जाएगा कि एक्सेस के बाद हमेशा टू आता है, तो ये फिक्स प्रपोजिशन है, आप इसको याद रखें। तो इसका मतलब हो जाएगा मूलधन तक पहुंचना कठिन है, तो आप इसको याद रखें। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nineteen, the holy tree is associated blank sense of goodwill and rejoicing. तो एसोसिएटेड के बाद क्या होता है, एसोसिएटेड के बाद हमेशा जो है विद होता है, तो आप इसको याद रखें। ये फिक्स पोजीशन है, आप इसको याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा पवित्र वृक्ष सद्भावना और आनंद के साथ जुड़ा हुआ है, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty, Missus Indira Gandhi died blank her country. तो जब कोई देश के लिए मर जाता है तो डाइड के बाद हमेशा जो है फॉर आता है, तो इसका मतलब हो जाएगा श्रीमती इंदिरा गांधी का उनका देश के लिए निधन, इसका मतलब हो जाएगा। जब कोई देश के लिए मर जाए तो फॉर होता है, जब कोई बीमारी से मर जाए तो ऑफ होता है, और जब कोई एक्सीडेंट में मर जाता है तो इन आता है डाई के बाद। ये तीनों प्रपोजिशन आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty one, life according to Hinduism is divided blank four stages. तो इसमें आपको हमेशा जो है टू इंटू लगाना है, डिवाइडेड इंटू फोर स्टेज, मतलब जो हो जाएगा हिंदू धर्म के अनुसार जीवन जो है चार चरणों में विभाजित है, तो इसका जो है इंटू हो जाएगा divided into into four stage, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty two, he is not fond blank tea.
तो फॉन्ड के बाद हमेशा जो है ऑफ आता है, तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा वह चाय के शौकीन नहीं है। तो फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है क्या, ये होता है शौकीन। तो इसमें लिखा है नॉट, तो वह चाय के शौकीन नहीं है, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty third, Rakesh differs blank Mohan on this point. तो जब डिफर के बाद विद आता है preposition तो आगे पर्सन होना चाहिए। जैसे इसमें मोहन दिया है तो इसके बाद हमेशा जो है विद हो जाएगा, डिफर विद, जब आगे कोई पर्सन हो तो ऑप्शन जो है इसका ए बी करेक्ट हो जाएगा। आप इसको याद रखें। डिफर के बाद जो है और फ्रॉम कब आता है, तो डिफर के बाद जब फ्रॉम आता है तो आगे कोई कोई भी चीज़ हो सकती है, पर्सन नहीं होगा। जब पर्सन होगा तो हमेशा आपको विद लगाना है, और जब फ्रॉम होगा तो आगे कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, थिंग कुछ भी हो सकता है, तो आप इसको याद रखें। डिफर के बाद दो preposition आती हैं, डिफर विद जब आगे कोई पर्सन हो, और डिफर फ्रॉम जब आगे कुछ भी हो। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, he does not act according blank my instruction. तो अकॉर्डिंग के बाद जो है ये हमेशा जो है अकॉर्डिंग टू होता है, ये फिक्स preposition है, आप इसको याद रखें। अकॉर्डिंग टू होता है हमेशा, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty five, he resembles blank his father. तो रिजेंबल्स के बाद कोई preposition नहीं होता है, रिजेंबल के बाद नो preposition होता है, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हो जाएगा क्या कि वह अपने पिता जैसा दिखता है, आप इसको याद रखें। वह रिजेंबल के बाद कोई preposition नहीं आती है, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty six, he was charged blank theft. तो चार्ज्ड के बाद हमेशा जो है विद आता है, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। चार्ज्ड विद थेफ्ट मतलब कि उस पर जो है उस पर चोरी का इंजाम लगाया गया था, इसका मतलब हो जाएगा चार्ज्ड विद होता है, ये फिक्स preposition है, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty seven, Mohan disliked blank the bad habits of his friends. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है जब डिसलाइक्ड जो है डिसलाइक जो है ये जब वर्ब की तरह यूज होगा तो आपको जो है आगे नो preposition लगाना है। अगर ये नाउन की तरह यूज होगा, जो डिसलाइक है ये नाउन की तरह यूज होगा तो आपको जो है ये जो है फॉर preposition लगाना है। तो इसमें जो डिसलाइक जो है ये वर्ब की तरह यूज हुआ है, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा, नो preposition. अगर ये नाउन की तरह यूज होता तो इसके बाद जो है फॉर आता, ये आप preposition याद रखें। डिसलाइक के बाद जब वर्ब की तरह यूज हो डिसलाइक तो नो preposition लगाना है, जब नाउन की तरह हो तो फॉर लगाना है, आप ये याद रखें। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा मोहन जो है अपने दोस्तों की बुरी आदतों को नापसंद करता है, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty eight, we all abide blank law. तो एबाइड के बाद जो है हमेशा जो है बाई आता है, एबाइड बाई लॉ, तो इसका मतलब हो जाएगा हम सभी कानून का पालन करते हैं, we all abide by law, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty nine, I differ blank you on the issue of your behaviour with Ram. तो इसमें जो है डिफर के बाद मैंने आपको दो प्रीपोजिशन बताए हैं। तो डिफर के बाद जब विद आता है, जब डिफर के बाद विद आता है तो आगे कोई पर्सन होगा, जब आगे कोई पर्सन होगा तो डिफर के बाद हमेशा जो है ये आता है क्या, विद आता है। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अब अगर डिफ, डिफर के बाद फ्रॉम कब आता है, तो डिफर के बाद फ्रॉम जब आता है जब आगे कोई थिंग हो, मतलब कुछ भी चीज़ हो, तो आप इसको याद रखें। दो प्रीपोजिशन आती हैं डिफर के बाद, जब आगे कोई पर्सन हो तो आपको विद लगाना है, जब आगे कोई भी चीज़ हो तो आपको फ्रॉम लगाना है। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा मैं राम के साथ आपके व्यवहार के मुद्दे पर आपके साथ हूँ, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty, he has an easy access blank the commandant. तो इसका कमांड एक्सेस के बाद हमेशा जो है टू आता है, ये फिक्स प्रीपोजिशन है, ये आप मैं आपको बता चुका हूँ। तो इसका मतलब हो जाएगा उसके पास कमांडेंट की आसान पहुंच है, इसका मतलब हो जाएगा। Thank you friends, आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर करें। अगर चैनल पर पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टे, टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।